C I E T N C E R T के ज़रिए पेश है तीसरी जमात के लिए उर्दू की समई दरसी किताब, Sitar.
सबक नंबर छह, कश्मीर, सफ़ा नंबर सैतालीस। मैंने हिंदुस्तान के Pahadi मकामात देखे, Shimla, Nanitaal और Raanikhet की भी sair की। हम Mahableshwar तीन दिन जाकर रहे, लेकिन सबसे ज़्यादा sair मैंने कश्मीर की की है। श्रीनगर और आसपास के इलाके तो छान ही डाले। इसके अलावा पामपुर, सोनमर्ग, मानसबन Jheel, जिसके चारों तरफ़ Kamal ke phool ओं के तख्ते उसे अजीब हुस्न बख्शते हैं। सफ़ा नंबर अड़तालीस। यूँ तो कश्मीर का चप्पा चप्पा jannat अर्जी मालूम होता है, लेकिन मुझे Pahalgaav सबसे ज़्यादा पसंद है। इसकी sair से जी कभी नहीं भरता। Pahalgaav से ऊपर ऊँची पहाड़ियों पर शानदार और खूबसूरत मनाजिर मिलते हैं। ऊँची ऊँची बर्फपोश chotiya और गहरी सरसब्ज वादियाँ एक तरफ़ नज़रों को असीर कर लेती हैं तो दूसरी तरफ़ घोड़ों के फिसल जाने के डर से Khauf भी मालूम होता है। chandanwadi पहुंचकर दूर तक चश्मे पर जमी हुई barf सड़क के मानिंद देखी। उस पर चले, barf तोड़कर खाई और सर्दी से जम जम से गए। सफा नंबर उनचास, Gulmarg कई बार गए। इससे तीन मील नीचे टुंगमर्ग की वादी है, जिसका चश्मा Dariya के बराबर चौड़ा है। Gulmarg से तीन मील पतली पगडंडियों पर पैदल या टट्टू पर सवार होकर खिलन मर्ग जाते हैं। यहाँ barf जमी मिलती है। यहाँ की Hawa हल्की है। मेरा सांस रुकता महसूस होता था, मगर उस वक्त इन बातों की परवाह किसे थी? सालेहा आबिद हुसैन। सफा नंबर पचास। मश्क, पढ़िए और समझिए मकामात, जगहें, चश्मा, वो जगह जहाँ से पानी खुद निकलता है। सोता, सरसब्ज, हरा भरा, असीर, गिरफ़्तार, बर्फपोश, barf से ढका हुआ। हुस्न, खूबसूरती, हुस्न बख्शना, खूबसूरती बढ़ाना। चप्पा चप्पा, कोना कोना, jannat अर्जी, ज़मीन पर jannat, मनाजिर, नजारे, चीज़ें जो नज़र आए। टट्टू, दुबला पतला छोटा घोड़ा, पगडंडी, वो रास्ता जिस पर सिर्फ़ पैदल चला जा सके, खेतों का तंग रास्ता। सफा नंबर इक्यावन। सोचिए और बताइए। एक, सबक में किन झीलों का ज़िक्र है? दो, Gulmarg से खिलन मर्ग किस तरह पहुँचते हैं?
तीन, chandanwadi के बारे में क्या बताया गया है? चार, कश्मीर का चप्पा चप्पा कैसा मालूम होता है? पाँच, चार Pahadi मकामात के नाम लिखिए। नीचे दिए गए अल्फाज का पहला हर्फ हटाकर नया लफ्ज बनाइए। मिसाल, मंजर, नजर। इसमें पहला हर्फ हटाकर नया लफ्ज बनाया गया है। इसी तरह दिए गए अल्फाज में पहला हर्फ हटाकर नया लफ्ज बनाइए। बरस, खाली जगह। मनाजिर, खाली जगह। मर्ग, खाली जगह। अजब, खाली जगह। गहरी, खाली जगह। सफ़ा नंबर बावन। कॉलम अलिफ और बे को मिसाल के मुताबिक मिलाइए। अलिफ, सर्दी, फूल, ज्यादा, दूर, मोटा। बे, पास, पतला, गर्मी, कांटे, कम। मिसाल के लिए सर्दी को मिलाया गया है गर्मी से। दुरुस्त इमला वाले लफ्ज पर सही का निशान लगाइए। कश्मीर, कश्मीर, Khauf, Khauf. सफ़ा नंबर महसूस, महसूस।
तिरपन।
वक्त, वक्त। मकाम, मकाम। नीचे दिए गए जुमलों पर गौर कीजिए। हम पहाड़ों की sair करने गए। तीन मील तक पगडंडियों तक चले। पहाड़ और पगडंडी की जमा है। इसी तरह मिसाल के मुताबिक दिए गए वाहिद की जमा लिखिए। मिसाल, नजर, नजरों। बात, खाली जगह। फूल, खाली जगह। Pahadi, खाली जगह। गहराई, खाली जगह। मील, खाली जगह। सफ़ा नंबर चौवन। नीचे दी हुई तस्वीरों पर दो दो जुमले लिखिए। दी गई तस्वीरें हैं झरना, पहाड़, घोड़ा, गुलाब। सफ़ा नंबर पचपन। नीचे दिए गए अल्फाज के आखिरी हर्फ को हटाकर नया लफ्ज बनाइए और बुलंद आवाज से पढ़िए। मिसाल के तौर पर Pahadi, पहाड़, इसमें पहला हर्फ हटाकर नया लफ्ज बनाया गया है। इसी तरह दिए गए लफ्ज हैं कमी, देखी, सर्दी, चोटी, पानी। इनके पहले हर्फ हटाकर नया लफ्ज बनाइए। ज़ैल में दिए गए लफ्जों के हुरूफ मिसाल के मुताबिक अलग अलग करके लिखिए। मिसाल, मालूम, मीम, ऐन, लाम, वाव, मीम।
कश्मीर, खाली जगह, हुस्न, खाली जगह, मानिंद, खाली जगह, पसंद, खाली जगह। बुलंद आवाज से पढ़िए और खुशखत लिखिए। हिंदुस्तान, फूलों, पसंद, चश्मा, महसूस। सफ़ा नंबर छप्पन। कश्मीर। कश्मीर को उसकी कुदरती खूबसूरती की वजह से दुनिया की jannat कहा जाता है। यहाँ के लोग कश्मीरी ज़बान बोलते हैं। कश्मीर अपनी दस्तकारियों के लिए दुनिया भर में मशहूर है, जिनमें कश्मीरी कालीन, पश्मीना शॉल, पेपर माशी और अखरोट की तराशीदा लकड़ी का काम शामिल है। मौसीकी और रक्स कश्मीरी तहजीब का अटूट हिस्सा हैं। कश्मीर में मुख्तलिफ़ किस्म के पकवान बनाए जाते हैं, जैसे वाजवान, समावार का खुशबूदार ज़ाफ़रानी कहवा यहाँ के जायकों में शामिल है। इस पैराग्राफ की रोशनी में नीचे दिए हुए निकात पर बच्चों से गुफ्तगू कीजिए। एक, कश्मीर तो बहुत खूबसूरत जगह है। आपने कौन-कौन से खूबसूरत मकामात देखे हैं? उनकी खूबसूरती के बारे में बताइए। सफ़ा नंबर सत्तावन। दो, कश्मीर के लोग कश्मीरी ज़बान बोलते हैं। आपके इलाके में कौन-कौन सी ज़बानें बोली जाती हैं? तीन, आपने कश्मीर के बने हुए कौन-कौन से सामान देखे हैं? आप अपने इलाके में बनने वाले सामानों के बारे में बताइए। चार, आपने कश्मीरी लोकगीत रक्स के साथ अगर सुना और देखा है तो आप उसके बारे में बताइए कि क्या-क्या अच्छा लगा। पांच, कश्मीरी लिबास कैसा होता है? उसमें आपको क्या अच्छा लगता है? कीजिए। आपने किसी दिलचस्प मकाम की sair की है तो नीचे दी गई जगह में अपनी sair के बारे में लिखिए। सफ़ा नंबर अट्ठावन। रंग भरिए। दी गई तस्वीर है कांगड़ी की। ये एक बेरंग तस्वीर है, इसमें आप सही रंग भरिए। लतीफ़ा, चुटकुला। उस्ताद शागिर्द से, दस्तक को जुमले में इस्तेमाल कीजिए। शागिर्द, जनाब मुझे दस्तक गिनती आती है। असातिज़ा के लिए हिदायत। तलबा से सफ़रनामे पर गुफ्तगू करवाई जा सकती है। उनके किसी सफ़र पर बातचीत करके लिखवाया जा सकता है। कश्मीर की तहजीब, रहन-सहन, लिबास और उसकी दस्तकारी से मुताल्लिक एक वीडियो भी दिखाया जा सकता है।
अभी आप सुन रहे थे तीसरी जमात की उर्दू की समई दरसी किताब Sitar. समई रिकॉर्डिस्ट मयंक कुमार। निर्माण सहयोग चेतना शर्मा। समई फनकार सुंबुल शकील और फरहान अली नकवी। हिदायत और तख्लीक कार विमलेश चौधरी। यह किताब C I E T N C E R T New Delhi Bharat के ज़रिए पेश की गई।